है अब्रीवान वेल्कम बैक टो नादर वीडियो ऑफ लाइफ साइंजिलोजी इस वीडियो में हम डिसक्स करने वाले हैं न्यूक्लिक एसिट के बारे में लास्ट वीडियो में हमने डिसक्स किया था लिपिट के बारे में प्रोटेन के बारे में हमने डिसक्स किया था अब ह तरने गाड़ आघर मिलीज के बात करें तो टाइब आ उड़ सितनी अक्सटिक अगा आघर पेस्टिकंप बती करना सब्सक्01 को बिए यह नहीं कि.- अगर बात करें RNA की, तो RNA क्या होता है? Information collector तरता है DNA से और फिर protein का synthesis करने के लिए responsible होता है RNA, ठीक है? Next हम पढ़ते हैं, there are two type of nucleic acid that enable organism to reproduce from one generation to next generation. जैसे कि अभी हमने discuss किया, अगर हम DNA की बात करें, तो जो parent है, उससे next generation में जो character transfer करने है, उसके लिए कौन responsible होगा? DNA, तो nucleic acid basically क्या होगा? एक तरीके से reproduce करने के लिए capable बनाता है, transfer करता है characters को parent से next generation में. अब हम बात करते हैं, composition, composition क्या होती है? composition के अगर हम बात करें, तो nucleic acid are macromolecule, बहुत ही important biological molecule आप बोल सकते हो, macromolecule बोल सकते हो. ठीक है, हमने macromolecule क्यों बोला, that exists as polymer, polymer की रूप में exist करता है, मतलब monomer क्या होगा? यहाँ पे, monomer होगा nucleotide. ठीक है, polymer क्या है? polynucleotide, monomer क्या होगा? nucleotide. ठीक है, nucleic acid are macromolecule that exists as polymer called polynucleotide. ठीक है, polynucleotide जो एक तरेगी का polymer है, और monomer की हम बात करें, तो monomer यहाँ पे क्या है? nucleotide. अब हम पढ़ते है, nucleotide क्या होता है? nucleotide actually composed of three parts. nucleotide में कितने पार्ट है? three parts होते हैं, कौन-कौन से? पहला आता है pentose sugar, दूसरा आता है nitrogenous base, थर्ड है one or more phosphate group. ठीक है, तो तीन चीज़े होते हैं, nucleotide की अगर हम बात करते हैं, pentose sugar, nitrogenous base and phosphate group, one or two phosphate group. ठीक है, अगर nucleotide से हम phosphate group को हटा दे, तो क्या हो जाएगा? nucleoside. ठीक है, nucleotide without any phosphate group is called nucleoside. ठीक है, इन तीन चीज़ों में, अगर हम phosphate group को हटा दे, तो ये nucleotide की जगह क्या बन जाएगा? nucleoside. ठीक है, nucleoside में मतलब कौन-कौन से include होंगे? part, pentose sugar and nitrogenous base. ठीक है, nucleoside में सिर्फ pentose sugar and nitrogenous base include होंगे. पेंटो शूगर इसमें, सोरी, phosphate बोरिस में include नहीं होगा. अगर हम nucleoside की बात करते हैं, nucleotide में क्या है? तीनोई चीज़े include है, pentose sugar, phosphate group and nitrogenous base. component of nucleotide, अगर अब हम बात करते हैm, component of nucleotide one by one discuss करेंगे, कि pentose sugar क्या होता है, nitrogenous base क्या होता है, phosphate group क्या होता है? यह हम डिस्कूस करेंगे, बात करते है पैंटो शुगर की, ठीक है, पैंटो शुगर की हम बात करें, इस फाइफ कार्बन शुगर, ठीक है, फाइफ कार्बन शुगर यानिकि या पे पाँच कार्बन जो है प्रेजंट है, in case of RNA, it is ribose, while in DNA, it is deoxy ribose, ठीक है, आपने फुल फ RNA के अंदर, तो यहाँ पे, क्या है, 5 कार्बन यहाँ पे प्रेजंट है, ठीक है, पैंटो शुगर, पैंटो मतलब 5, ठीक है, 5 कार्बन और शुगर ग्रूप, तो यहाँ पे देखिए, ओच ग्रूप यहाँ पे प्रेजंट रहेगा, 1,2,3,4,5 जो की पीछे की तरफ यहा पर ओप प्रज Will知 और दिफ ट ईकिव हम बात करें तो यहां पर बात करें लिकिन यहां पर सिर्फ हज्च गुरोप प्रजन है यहां पर आक्स जंप नहीं है इसलिए हम इसको बोला है डी deux डियोक्सी राइबोस ठीक है अब आते हैं सेकंड यानि कि फॉस्फोरिक एसड नाइट्रोजन स्पेस को भी हम डिसकस करेंगे पहले हम फॉस्फोरिक एसड को डिसकस करें इत इस रिस्पॉंसबिल फॉर्ड फॉर्मेशन ओफ एस्टर लिंकेज हमने यह पड़ा है कि जो डि किसा हम एस्टर लिंकेज उसको बोल सकते हैं इस रिस्पॉंसिबल फॉर्ड फॉर्मेशन ओफ एस्टर लिंकेज बिट्विन टू नुक्लिटाइट चार्जर और डिन ने और ने ठीक है इस नेगेटिव डू फॉस्फोरिक एसड अब हम इसको एसड बोलते हैं ठीक है क्य होते हैं अगर आप स्ट्रक्चर देखो फॉस्फफरिक एसड का तो इस तरह किसे यहां पर स्ट्रक्चर होता है ऑक्सिंजन जो है इस पर नेगेटिव चार्ज और यहां पर एस प्लस आयन जो है वह रिमूव हो रहा है ठीक है तो यह अजय हम डेने और र आने को नूक्लि होते हैं एकसे पोलीमर क्या है फोली नूकलियोटाइड ओर मोनमर क्या है नूकलियोटाइड नूकलियोटाइड की अगर अगर हम बात करें तो इसमें तीनatile पार्ट आते हैं पेंट्रूगर नािट्रोजेनिस बेस और फॉसफेट गूरूब ठीक है लेकिन अगर हम phosphate group हटा दें तो pentosugar और nitrogenous based क्या कहलाएगा nucleoside ठीक है इसे हम nucleoside बोलेंगी अगर हम बात करें component of nucleoside की तो pentosugar को अभी हमने discuss किया जो deoxy ribos है उसमें oxygen जो है remove हो जाता है इसलिए इसको deoxy ribos हम बोलते है फोसफोरिक acid की अगर हम बात करें तो by nature ही क्या है acidic होता है याप एच प्लस आयन जो है remove हो जाता है और यही responsible होता है linkage के लिए ठीक है दोस्ट हैं हमने discuss करी है DNA के अंदर तो आपस में जो backbone में जो linkage होता है वो ester linkage होता है नेक्स हम पढ़ने वाले है nitrogenous base की बारे में nitrogenous base क्या है each nitrogenous base contain one or two ring that include nitrogen atom तो यहाँ पर ring structure present होगा और इसमें nitrogen present होएंगे ठीक है तो यह भी दो type के होते है pyramidine और purine तो सबसे पहले हम देखते है pyramidine क्या होता है pyramidine has single ring structure सिर्फ single ring structure यहाँ पर present है जैसे कि आप diagram में देख सकते हो nitrogenous base यहाँ पर present है और oxygen यहाँ पर present है ठीक है तो यह pyramidine का typical structure हमने यहाँ पर डिसकस किया है अब example क्या-क्या है pyramidine के thymine cytosine and uracil यह कुछ example है pyramidine के प्यूरिन के अगर हम बात करें larger double ring structure प्यूरिन के अंदर double ring structure प्रिजेंट होता है diagram में आप देख सकते हो example क्या है प्यूरिन के adenine and guanine ठीक है तो अगर हम बात करें pyramidine जैसे के DNA और RNA के अंदर यह प्रिजेंट होते है DNA के अंदर भी 4 प्रिजेंट है और RNA के अंदर भी 4 प्रिजेंट है RNA में किया है urecyl present परिजेंट होता है किसके प्लेस पर थायमिन के प्लेस पर ठीक है DNA में thymine cytosine adenine और धंग क्वैन प्रिजेंट हtımれて है यहां पर thymine absent रहेगा और RNA के अगर हम बात करें तो तो यह nitrogenous base के बारे में हमने पड़ा, अब हम देखते हैं कि type of nucleotide क्या क्या होते हैं, तो जो nucleotide हैं वो तीन तरीकी के होते हैं, Mononucleotide, ठीक है, Mono मतलब single, ठीक है, एक ही nucleotide यहाँ पर present होगा, composed of one nucleotide unit, तिरफ एक ही यहाँ पर nucleotide present रहेगा, एक ही nucleotide unit यहाँ पर present है, example क्या क्या होते हैं, AMP, ADP and ATP, ठीक है, अब AMP क्या है, addosin, monofosfit, addosin, diposfit, addosin, trifosfit, ठीक है, यानि कि monofosfit सिर्फ एक ही phosphate group यहाँ पर present है, यहाँ पर दो phosphate group present है, यहाँ पर तीन phosphate group present रहेंगे, ठीक है, जितने phosphate group present रहेंगी, उतनी ज्यादा energy होगी, इसलिए हम बोलते हैं, ATP क्या है, currency है, energy, तो यह nucleotide के बारे में discuss हमने किया, जहाँ पर सिर्फ single nucleotide unit यहाँ पर present रहेंगी, अब हम देखते हैं, die nucleotide, नाम से आप समझ सकते हो, die मतलब two, ठीक है, composed of two nucleotide unit, यहाँ पर दो nucleotide unit present रहेंगी, example क्या है, NAD, एक तरीकी का co-enzyme होता है, आगे जब हम electron transport के बारे में पढ़ेंगे, तब हम इसको देखेंगे, क्या होता है, नेक्स हम पढ़ते है, poly nucleotide, अगे नाम से आप समझ सकते हो, poly मतलब many, यहाँ पर composed of many nucleotide, example क्या है, DNA और RNA, ठीक है, DNA, RNA के बारे में आप जानते ही हो, बहुत सारे nucleotide यहाँ पर present रहेंगे, DNA और RNA के अंदर, वहीं पर mono nucleotide में सिर्फ एक ही nucleotide unit है, di nucleotide में दो nucleotide unit है, poly nucleotide के example है, DNA और RNA, जहाँ पर बहुत सारे nucleotide प्रेजंट रहते हैं, ठीक है, अगर हम structure देखें, किस तरीका structure होता है nucleotide का, तो यहाँ पर phosphate group present है, ribosugar present है, और nitrogenous base यहाँ पर present है, ठीक है, तो अगर हम nucleotide की बात करें, तो nucleotide में क्या can include है, pentosugar, phosphate group और nitrogenous base, जिसके बारे में अभी हमने discuss किया, ठीक है, तो next video हम DNA और RNA की बारे में पढ़ेंगे, इस दिए मेपन Indians, thank you so much for watching this video, I'll see you in the next one.